नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूं आपके साथ अश्विनी सरोही। भारत को अब जल्द नया राष्ट्रपति मिलने वाला है। चुनाव आयोग ने राष्ट्रपति चुनाव की तारीख का भी ऐलान कर दिया है। निर्वाचन आयोग ने बताया कि 18 जुलाई को राष्ट्रपति चुनाव होगा। इसके लिए 15 जून को अधिसूचना जारी हो जाएगी। चुनाव आयोग ने बताया कि प्रेसिडेंट के लिए 29 जून तक नामांकन दाखिल किया जाएगा और 21 जुलाई को चुनाव के नतीजे आएंगे। गौरतलब है कि मौजूदा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यकाल 24 जुलाई को पूरा हो रहा है। तो चलिए आज हम आपको बताएंगे कि प्रेसिडेंट का चुनाव होता कैसे है। तो भारत के राष्ट्रपति का चुनाव अनुच्छेद 55 के अनुसार आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। राष्ट्रपति को भारत के संसद के दोनों सदनों यानी लोकसभा और राज्यसभा के अलावा राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा पांच साल के लिए चुना जाता है। संविधान के अनुच्छेद बासठ के अनुसार राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद 24 जुलाई को अपने पांच साल का कार्यकाल पूरा कर रहे हैं और अगले राष्ट्रपति के लिए चुनाव इससे पहले ही होना चाहिए। बता दें कि 17 जुलाई 2017 को राष्ट्रपति चुनाव हुआ था और इसके नतीजे की घोषणा 20 जुलाई को हुई थी। उस वक्त करीब 50 फीसद वोट एनडीए के पक्ष में थे। साथ ही क्षेत्रीय दलों में भी अधिकतर दलों का समर्थन मिल गया था। इस खास खबर में फिलहाल इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।